हलवाई वाली कचौरियाँ तो आपने बहुत बार खाई होगी, लेकिन ये आलू स्टफ्ड कचौरी के साथ जो चटपटा सा चाट की कॉम्बिनेशन आज मैं बनाऊँगी, इसे खाने के बाद आप मार्केट वाली चाट भी भूल जाएँगे। तो इस कढ़ाई में डाल दूँगी ये पाँच छोटे साइज़ की आलू। अगर आप मीडियम साइज़ के आलू लेते हैं तो मैक्सिमम तीन या चार ही लेना। और आलू के साथ में डालेंगे आधा कप हरा मटर और इसे सॉफ्ट होने तक बॉईल कर लेंगे। और तब तक इस बोल में लेंगे डेढ़ कप गेहूँ का आटा, आधा कप सूजी, आधी छोटी चम्मच नमक और एक चौथाई कप तेल। और अब इन सबको अच्छे से मिला के आटे में मोइन कर लेंगे। यहाँ पे मोइन जितना अच्छे से आप करेंगे, कचौरिया भी उतना ही ज़्यादा खास्ता बनेगा। तो एक दो मिनट अच्छे से ऐसे मसल मसल के इसमें मोइन ज़रूर कर लेना, ताकि इसमें अच्छे से ऐसे मुट्ठी बने। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट आटा तैयार कर लेंगे। क्योंकि इसमें सूजी है तो थोड़ा सा सॉफ्ट आटा हमें लगाना है, ताकि सूजी अच्छे से फूल सके। ये देखिए, काफ़ी सॉफ्ट डो मैंने बना ली है और देखिए, अभी डो बिल्कुल इतना सा सॉफ्ट रहेगा। तो ये आटा गूंदने में मुझे करीबन एक कप पानी लगा है। तो अभी ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा के इसे चिकना कर लेंगे। इससे इसकी ऊपर की परतें भी सूखेगा नहीं। और अब इसे ढक के थोड़ी देर रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। और इधर देखिए, आलू और मटर भी अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो अभी फ्लेम को ऑफ़ करेंगे और इन्हें पानी से छान के निकाल लेंगे। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। आप चाहे तो पंखे के नीचे रख के भी इसे जल्दी से ठंडा कर सकते हैं। और तब तक इस मिक्सी के जार में लेंगे मुट्ठी भर फ्रेश धनिया पत्ती और इसके साथ में दो हरी मिर्च, पाँच छह लहसुन की कलियाँ, एक बड़ी चम्मच नींबू का रस और आधी छोटी चम्मच नमक और इसे अच्छे से पीस लेंगे। अगर ज़रूरत हो तो आप इसमें एक दो चम्मच पानी या फिर दो तीन आइस क्यूब्स भी ऐड कर सकते हैं। फिर ये चटनी का कलर और भी बढ़िया रहेगा। और इधर आलू और मटर भी थोड़ा बहुत ठंडा हो चुका है तो अभी इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच नमक, दो छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी धनिया पत्ती। और अब आलू और मटर को हाथों से ही स्मैश करते हुए इन सारे चीज़ों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे आलू को ग्रेट करने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आलू की छोटे मोटे चंक्स कचौरियों में रहेगा तो खाने में ज़्यादा बढ़िया लगेगा। और आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी प्याज और हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो ये स्टफिंग हमारा बिल्कुल तैयार है और इधर आटा भी बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अभी इसे एक बार मसल के इससे एक लोई तोड़ लेंगे। ये लगभग एक रोटी जितना ही बड़ा होगा।
तो अब इसे अच्छे से घुमा के गोल करेंगे और फिर ऐसे साइड से घुमाते हुए एक कटोरी जैसा बना लेंगे। इसे बेलने की ज़रूरत नहीं है, हाथों से ही ये अच्छे से बन जाएगा। तो इसे बहुत पतला नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। अब इसके बीच में डालेंगे ये आलू की स्टफिंग। तो स्टफिंग थोड़ा भर भर के ही डालेंगे, तभी ये कचौड़ी खाने में मज़ा आएगा। और फिर ये चारों तरफ़ से कटोरी के मुँह को अच्छे से समेटते हुए बंद कर देंगे। इसे आप सील अच्छे से करना, नहीं तो तलते वक्त अगर एक भी खुल जाएगा तो पूरा तेल खराब हो जाएगा। तो ऐसे हाथों से ही अच्छे से सील करेंगे और फिर इसे हथेलियों में ऐसे रख के हल्का हल्का दबाते हुए थोड़ा सा फ्लैट कर देंगे। प्रेशर एक बार में बहुत ज़्यादा मत डालना, ऐसे थोड़ा थोड़ा करके जितना हो सके फैला देना। ये देखिए। तो अभी ऐसे ही करके चार पाँच और बना लेंगे। और इधर तेल को मैंने बहुत ही हल्का सा गरम करी है और अब एक एक करके इस कढ़ाई में जितना आएगा उतना कचौरियों को डाल देंगे। कचौरियाँ डालने के तुरंत बाद ही हमें इसे चलाना नहीं है। लो फ्लेम पर थोड़ी देर इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। और जैसे ही ये खुद से ऐसे ऊपर तैरने लगे तो एक एक करके हम इसे पलट देंगे और ऐसे ही दो तीन बार और पलट पलट के इसे सुनहरा कलर होने तक तल लेंगे। ये कचौरिया बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई होगा तो कभी भी आप फ्लेम को मीडियम या फिर हाई मत करना। इसे ऊपर से आपको लगेगा ये फ्राई हो चुका है, लेकिन अंदर पूरा कच्चा रह जाएगा और खास्ता तो बिल्कुल भी नहीं बनेगा। ये देखिए, ये वाली कचौरियाँ बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है और टेक्सचर देखिए, बिल्कुल हलवाई वाला कचौरिया जैसा बनी है। तो अभी इन्हें तेल से छान के निकाल लेंगे। आप चाहे तो इन्हें ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन आज इससे मैं kachori chaat बनाऊँगी, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा यूनिक होगा। तो एक कचौरी को लेंगे और ऊपर से ऐसे थोड़ा सा तोड़ देंगे। तो देखिए कितना ज़्यादा खास्ता बना है ये। और अब इसके ऊपर डालेंगे ढेर सारा दही। ये दही को मैंने थोड़ा सा नमक और चीनी डाल के थोड़ा सा फेंट लिया है। अब जो फ्रेश धनिया की चटनी बनाई थी, वो थोड़ा बहुत ऊपर से ऐसे डाल देंगे। और डालेंगे थोड़ी सी इमली की खट्टी मीठी चटनी। ये भी मैंने घर पर ही बनाई है। अगर आप देखना चाहते हैं तो कमेंट करना, मैं लिंक दे दूँगी। और इसके ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे थोड़ी सी भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी चाट मसाला। और फिर डालेंगे थोड़ा सा सेव और थोड़ी सी धनिया पत्ती। आप चाहे तो ऊपर से थोड़ी सी अनार भी इसमें डाल सकते हैं। फिर देखने में और खाने में भी ये ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगा। लेकिन अनार आज मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों, ये चटपटा सा टेस्टी आलू kachori chaat आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।